फुटपाथ पर रहने वाली एक महिला के सात वर्षीय लापता बालक को पुलिस ने भारी पुलिस फोर्स की ताकत लगाकर महज डेढ़ घंटे के अंदर ही खोज निकाला। बेटे को दोबारा सामने पाकर मां की आंखें झलक पड़ी तो वही भटकता बच्चा भी अपनी मां को देखकर दौड़कर उसे गले से लगा लिया। जानकारी के मुताबिक संतरा मार्केट में फुटपाथ पर रहने वाली फूलन देवी शिवा लोहार नामक महिला ने तहसील थाने में शिकायत दर्ज की थी कि उसका सात वर्षीय बेटा राहुल गत एक जुलाई को शाम करीब छह बजे मेयो अस्पताल चौक से ये कहकर गया था कि वह मोमिनपुरा जा रहा है, लेकिन वह घर वापस नहीं लौटा। ये जानकारी मिलते ही थानेदार विनोद पाटिल, द्वितीय थानेदार विनायक गोले ने थाने के डीबी स्क्वाड, मिसिंग स्क्वाड और सभी बीट मार्शल को काम पर लगा दिया। पुलिसकर्मियों को बच्चे की तस्वीर भेज दी गई। पुलिस परिमंडल तीन के उपायुक्त गोरख भामरे ने सभी पुलिस जवानों को मोमिनपुरा चौक में बुलाकर सर्च ऑपरेशन शुरू किया और करीब डेढ़ घंटे की मशक्कत के बाद ही उस बालक को मोमिनपुरा चौक से गरीब नवाज मस्जिद के बीच गली से खोज निकाल लिया गया। बालक मां के पास पहुंचने के बाद ही गले से लिपट गया। मां बेटे की आंखें नम हो गई। वरिष्ठ अधिकारियों ने तहसील थाने की टीम का इस कार्य के लिए अभिनंदन किया।
तहसील पुलिस स्टेशन में जब हम आज थे तभी दोपहर को ढाई बजे के आसपास एक महिला अपने बच्चों की गुमशुदा होने की खबर देने के लिए थाने में आई। हमने थोड़ी पूछताछ किया और हमारा ड्यूटी ऑफिसर पीएसआई मई हमने साथ में पूछताछ करने के बाद में उसने बताया कि कल शाम को एक तारीख को शाम को छः साढ़े छः बजे के दरमियान वो उसको लेके मेयो हॉस्पिटल के सामने सी ए रोड पे आई थी। तभी वो बच्चा मोमिनपुरा में जाके आता है ऐसा बोल के चला गया, मगर अभी तक आया नहीं ऐसा उसने बताया। तभी हमने पूरा इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके हमारे डीबी पथक, मिसिंग पथक, हमारे अन्य ऑफिसर्स और पूर्ण बीट मार्शल्स और पेट्रोलिंग व्हीकल सबको इस बारे में जानकारी दिया और सबको मालूमात देने के बाद में उसका फ़ोटो हमने पूरे सिटी पुलिस के ग्रुप में कंट्रोल को इंफॉर्मेशन दे दिया और उसके बावजूद हमने तुरंत डीसीपी जोन थ्री सर इसको इनको सर इसके बारे में जानकारी देने के बाद में सर के आदेश के मुताबिक हमने पूरे जोन के बीट मार्शल को भी थाने में बुला लिया और मोमिनपुरा में पूरा सर्च ऑपरेशन किया। उस दौरान हमें वो छोटा सा लड़का, उसका नाम है राहुल शिवा लोहार, वो उम्र सात साल, ये मोमिनपुरा चौक और गरीब नवाज मस्जिद इस दौरान के जो एक गली में वो हमको मिला। हमने उसको पूछताछ करने के बाद में उसको मालूम पड़ा कि वो रास्ता भूल गया था और इसके लिए वो उसको कहाँ जाना ये मालूम नहीं पड़ रहा था। तभी हमने उसको लेके थाने में लाया और उसके मा, माता के हवाले किया।
INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सान सारी की रिपोर्ट।